हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. चलिए देखते हैं आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। फ्रेंड्स, आज हम लर्निंग डिसेबिलिटी या अधिगम अक्षमता को बहुत ही आसान वे में ट्रिक के साथ समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अधिगम विकार, अधिगम अक्षमता, अधिगम विचलन सब एक ही है। अधिगम अक्षमता का मतलब होता है, अधिगम का मतलब सीखना, अक्षमता का मतलब अभाव या अनुपस्थिति, अर्थात सीखने की क्षमता में कमी। अधिगम विकार को या अधिगम अक्षमता कई भागों में बांटा गया। पहला है पठन संबंधी विकार, जिसमें वर्णमाला सीखने में उसे कठिनाई होती है, पढ़ते समय स्वर्ण वर्णों का लोप कर देता है, शब्दों का उल्टा पुल्टा या क्रम इधर उधर करके पढ़ता है। इसमें डिसलेक्सिया और अलेक्सिया। दूसरा है लेखन संबंधी विकार, जिसमें लाइन का ऊपर नीचे ले जाना, वर्तनी संबंधी कठिनाई, खराब हस्तलेखन होता है लिखते समय, स्वयं से बातें करना, डिसग्राफिया और एग्राफिया इसके टाइप हैं। नेक्स्ट है वाक क्षमता संबंधी विकार, इसे मौखिक विकार भी कहते हैं। इसमें बच्चा बोल नहीं पाता, जानता है। इसके दो भाग हैं, डिस्फेजिया और aphasia, A P H A S I A. Next है गणितीय कौशल संबंधी विकार। इसमें गणित के मूल चिन्हों को, प्रतीकों को, सवालों को, उसके संबंध को, अंगणितीय संक्रियाओं को बच्चा नहीं समझ पाता, डिस्कैलकुलिया और अकैलकुलिया इसके दो भाग हैं। इसमें देखिए वर्बल, ग्राफिकल और लेक्सिकल, इसके तीन भाग हैं। वर्बल मौखिक नहीं समझ पाता, ग्राफिकल में रेखा चित्रों को नहीं समझ पाता, लेक्सिकल में चिन्हों को नहीं समझ पाता। लेखन एवं चित्रांकन संबंधी विकार, मेनली ये चित्रांकन संबंधी विकार है, जिसके दो भाग है, डिस्प्रैक्सिया और अप्रैक्सिया।
फ्रेंड्स, अगर आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इससे पहले हमने एक वीडियो डाल रखा है, उसमें डिटेल इन्फॉर्मेशन आप उसे देख सकते हैं। ये इसे याद कैसे करते हैं, ये सारी इतनी कंफ्यूजिंग हो जाता है, डिसलेक्सिया, अलेक्सिया, डिसग्राफिया, ये वो, मतलब इसी में सब घोंच पोंछ हो जा रहा है। तो इसी बस कुछ नहीं करना। अब देखिए डिसलेक्सिया में आगे डिस लगा है, डिसग्राफिया में आगे डिस, डिस्फेजिया, ये सब में डिस्फेजिया, डिसकैलकुलिया, अकैलकुलिया इस तरीके से लगा है। तो जहाँ पे डिस लगा है वहाँ पे हम ये समझेंगे, समझेंगे नहीं, यही होता है कि पार्शियली लैकिंग एबिलिटी है, जो योग्यता होनी चाहिए आधी है आधी नहीं है, यानी कि जो विकार है वो पूरी तरीके से नहीं है कि उसमें भर चुका है, आधा है आधा नहीं है, सुधर सकता है बच्चा, ऐसी कंडीशन है। लेकिन जहाँ पर आ लगा है या इंग्लिश में ए लगा है, वहाँ पे कंडीशन क्या है, सीवियर कंडीशन है, सुधरने वाली नहीं है, complete absence of that ability. पठन संबंधी विकार है, अगर अलेक्सिया है तो मतलब उसको पढ़ना कंप्लीटली नहीं आ रहा है, तो इस तरीके से है। ठीक, यहाँ पर आपको पूरा याद करने की ज़रूरत नहीं, सबका मतलब एक ही होगा। जैसे पठन संबंधी विकार डिसलेक्सिया और अलेक्सिया, दोनों का मतलब वही है कि उसको पढ़ने में कठिनाई हो रही है।
ठीक है, वर्णमाला नहीं सीख पा रहा है, शब्दों का क्रम इधर उधर कर दे रहा है, लेकिन डिसलेक्सिया में क्या है, कम कर रहा है, सुधर सकता है, ध्यान देने के बाद, साइकेट्रिस्ट के पास ले जाने के बाद सुधर सकता है। लेकिन अलेक्सिया में कंडीशन सीवियर है, वो नहीं सुधर सकता। बात समझ में आई? बस यही डिफरेंस है। और ये नहीं आपको याद करना, डिसलेक्सिया याद किया तो अलेक्सिया, डिसग्राफिया याद किया तो अग्राफिया याद करना, डिस्फेजिया तो अफेजिया याद करना, नहीं, एक आप याद करिए, पाँच, पाँच का दोगुना आपको दस तो अपने आप याद हो जाएगा। डिस और, और ए का डिफरेंस है। ठीक, क्लियर है बात?
ये तो हो गया एक याद करके हम दूसरा कैसे काम चला सकते हैं। अब ये देखना है कि हम पहला ही कैसे याद करें। जैसे अभी हमने इससे पहले बताया डिसलेक्सिया याद है तो अलेक्सिया लिख सकते हैं, लेकिन डिसलेक्सिया ही हम कैसे याद करें, कोई पठन संबंधी ही है, उसके लिए देखते हैं। जैसे सिया फिया जिया लिया, हमने ये चार वर्ड लिए हैं। चार वर्ड कैसे लिए हैं, क्या है, इसे देखते हैं। जैसे कोई दो बहनें हैं, दो लड़कियां हैं, सिया नाम है एक का, एक का नाम जिया है। आप कभी गुस्सा हो जाते हैं तो कैसे बुलाते हैं, ए सिया फिया इधर आओ, सुन नहीं रही हो, ये है, तो ऐसे जिया लिया। सार्थक और निरर्थक शब्द, जैसे हिंदी में होता है सार्थक और निरर्थक शब्द, आलू वालू खाना वाना, वैसे सिया का हो गया निरर्थक फिया, जिया का हो गया लिया। अब इसे याद कैसे करेंगे? अभी देखिए जो हम आपको बता रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं ना, हम आपको पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं आप, पढ़ते टाइम आप लिखते भी हैं, लिख रहे होंगे, जो आपको पॉइंट लगता होगा इंपॉर्टेंट आप लिखते चलते होंगे, लिख रहे हैं, ठीक। उसके बाद आप क्या करेंगे, लिखने के बाद वीडियो कंप्लीट हो गया, फिर उसे आप बोलकर पढ़ेंगे। बोलकर पढ़ेंगे क्यों? याद करने के लिए। खूब तेज़ी से, कोई बहुत तेज़ी से बोलकर पढ़ता है, कोई बहुत धीरे से बोलकर पढ़ता है, ठीक। अब क्या होगा, बोलकर आपने पढ़ लिया, उसके बाद आप देखते हैं कि हाँ तब बोल के पढ़े, कितना हमको याद हुआ, कुछ याद हुआ कि नहीं, बस हम ऐसे ही बोल रहे थे। तो आप उसमें गणना करते हैं कि अगर पांच क्वेश्चन हमने आपको बताया है, उसमें से आपको कितना याद हुआ, तीन याद हुआ तो क्या हुआ, पांच में से तीन याद हुआ, दो बचे, तो ये सब गणना हुआ कि नहीं हुआ, आपने गणना किया, ठीक। यहाँ तक आपको क्लियर समझ आ गया होगा। फ्रेंड्स इसे हम याद कैसे करते हैं, सिया है तो यहाँ पर अब देखिए पठन संबंधी विकार में क्या है, पीछे सिया लगा हुआ है, डिसलेक्सिया के पीछे लास्ट में क्या है, सिया है, अलेक्सिया के पीछे सिया है, लास्ट के जो दो अक्षर हैं। तो अभी इससे पहले क्या हमने बताया था, पढ़ेंगे लिखेंगे सब उसी के नीचे हमने लिखा था ना, तो सिया से हो गया पढ़ना। डिस्ग्राफिया में लास्ट में फिया है, तो अब क्या करते हैं, पढ़ने के बाद हम लिखते हैं, तो ये हो गया लेखन संबंधी विकार। बात समझ में आ रही है। वाक क्षमता संबंधी विकार, अब हम क्या करते हैं, लिखने के बाद बोलकर याद करते हैं, तो लास्ट में जिया है, तो जिया के नीचे बोलकर हम याद कर रहे हैं, तो जिया से आप कनेक्ट कर लीजिएगा कि बोलकर याद करना मतलब मौखिक विकार। लिया है तो लिया, अब बाद में हम गणना करते हैं, तो लिया को आप कनेक्ट करिएगा गणना करने से। क्लियर है फ्रेंड्स, ये रही आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक।
चीज बच रहा है लेखन एवं चित्रांकन संबंधी जो विकार होता है डिस्प्रैक्सिया। तो जब हम लिखते हैं, पढ़ने के बाद जब हम लिखते हैं तो उसमें कुछ चित्र भी बनाते हैं, माइंड मैप बनाते हैं कि हाँ इस तरीके से कनेक्ट करके कुछ ना कुछ चित्र बना लेते हैं अपने समझने के लिए। तो चित्र की हम प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। तब उस प्रैक्टिस वाले से आप ये देखिएगा, प्रै लगा है तो डिस्प्रैक्सिया और अप्रैक्सिया में प्रै लगा है तो इस तरीके से हम उससे प्रै से कनेक्ट करेंगे प्रैक्टिस से। अगर आप ये ना इतना समझें कि हाँ चित्र बनाएंगे प्रैक्टिस करेंगे, तो भी आप डिस्प्रैक्सिया से प्रै से आप समझ सकते हैं प्रैक्टिस। प्रैक्टिस किस चीज़ की होगी? चित्र बनाने की। मेनली ये चित्रांकन संबंधी विकार है। एक और बच रहा है, इसलिए हमने कहा सिया, क्योंकि डिसलेक्सिया में भी लास्ट में सिया है, इसलिए ये थोड़ा सा डिफरेंट हो जा रहा है। एक और है डिसआर्थोग्राफिया। डिसआर्थोग्राफिया में क्या होता है? वर्तनी संबंधी विकार होता है। तो बस आप इसे अलग से याद ही कर सकते हैं। सारी चीज़ें ट्रिक से हो गई, तो एक जो बच रही है डिसआर्थोग्राफिया, वो आप वर्तनी संबंधी विकार समझिए, और इससे अलग नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में, बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। फ्रेंड्स, ट्रिक कैसे लगी मुझे लाइक और कमेंट के थ्रू बताने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care, thank you.